गर्मियाँ स्टार्ट हुई नहीं कि ऐसे में बस एक ही चीज़ है जो बार बार खाने को मन करती है, वह है आइसक्रीम। कुछ आइसक्रीम ऐसी होती है, हम चाहें कि वो मार्केट में मिल जाए, फिर भी हमें नहीं मिल पाती है। उनका आनंद हम घर पर ही ले सकते हैं। आज मैं लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी, सुपर हेल्दी, बिल्कुल ताज़े नारियल की आइसक्रीम की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, झटपट से आप इसे बिना गैस जलाए बस सात से आठ मिनट की मेहनत में ही या क्रीमी और झट से मुंह में घुल जाने वाली आइसक्रीम बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये नारियल ली है। इसे मैं सबसे पहले चाकू की मदद से इसके जो ऊपर का जो हार्ड वाला जो पार्ट होता है ना, इसकी जो लेयर जो बोलते हैं ऊपर वाली, इसे मैं सबसे पहले इसके खोपड़े को हटा देती हूँ चाकू की मदद से। इसे निकालना बहुत ही आसान है। यदि आप पूरा नारियल ले रहे हैं तो सबसे पहले आप इसे फोड़ करके इसके पानी को बिल्कुल भी वेस्ट मत कीजिएगा, पानी भी आप अच्छे से रख लीजिएगा क्योंकि पानी भी हम इस आइसक्रीम में यूज़ कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने नारियल के पीसेस को इसे अलग करके और इसके जो पीछे वाला जो ब्लैक सा पार्ट होता है ना, इसे मैं एक नाइफ़ की मदद से हटा देती हूँ। ये बहुत ही ईजिली तरीके से ये निकल जाती है। तो ये देखिए, मैंने सारे नारियल को निकाल लिया है और उसके पीछे वाले पार्ट को, यानी जो उसका जो ब्लैक लेयर जो होता है ना पीछे में, उसे मैंने चाकू की मदद से हटा दिया है और इसे अच्छे से साफ़ कर लिया। अब मैं इसे नाइफ़ की मदद से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। इसमें जो पानी जो निकलता है, वैसे हमारी नारियल में पानी नहीं थी क्योंकि मैंने पूजा के बाद हमारी जो बहुत सारी नारियल बची हुई थी, ये वही नारियल है, तो इसलिए हमारी नारियल में पानी नहीं थी, तो मैं विदाउट पानी का ही इसे बनाऊंगी। आपकी नारियल में जो पानी निकलती है उसे आप अच्छे से रख लीजिएगा क्योंकि अभी आइसक्रीम बनाते समय मैं उसे भी यूज़ कर लूँगी, क्योंकि नारियल के पानी में बहुत सारे विटामिन मिनरल्स होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। तो ये देखिए, मैंने सारे नारियल्स को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। अब मैं यहाँ पे लूँगी एक मिक्सर जार और इस मिक्सर जार में मैं नारियल के टुकड़े को डाल देती हूँ। तो ये देखिए, मैंने सारे टुकड़े को इसमें डाल दिया है। मैंने यहाँ पे दो नारियल लिए हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो हरी इलायची। यदि आप इलायची का फ्लेवर नहीं डालना चाहते हैं तो आप केवड़े का एसेंस डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा फ्लेवर आता है। बट मुझे इलायची का फ्लेवर मीठी चीज़ों में बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं यहाँ पे हरी इलायची ले रही हूँ। यदि आप रोज़ एसेंस या केवड़ा एसेंस कोई भी लेना चाहते हैं तो आप उसे ले सकते हैं, इलायची का फ्लेवर आप हटा सकते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा ग्लास दूध। तो आधा ग्लास में मैं यहाँ पे पहले उसका आधा ही मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी। उसके बाद सबसे पहले मैं इसका एक पेस्ट बनाती हूँ।
तो ये देखिए मैंने नारियल को पीस लिया है। अभी हमारी ये जो नारियल है वो काफ़ी थिक है, तो मुझे और यहाँ पे पीसने में जितनी नारियल दूध की ज़रूरत पड़ेगी मैं उतना ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन से चार चम्मच मिल्क पाउडर। ये मिल्क पाउडर मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इससे ना बिल्कुल मावे का टेक्सचर आ जाता है। तो आप इसे ज़रूर से, ये मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे ज़रूर से डालिएगा। और ये जो दूध की जो मलाई होती है ना, ये ताज़ी फ्रेश मलाई है, अभी अभी मैंने दूध से निकाला है, तो इसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। इससे क्या होगा ना कि हमारे आइसक्रीम में बिल्कुल ही क्रीमी क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा। यदि आप ये सब चीज़ें नहीं भी डालना चाहते, आपके पास नहीं भी अवेलेबल है, तो भी आप ये आइसक्रीम आसानी से बना सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है और आपका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा ही बनेगा। यहाँ पे मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग चार चम्मच में चीनी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे मिल्क पाउडर भी ऐड की हूँ और मिल्क पाउडर पहले से भी मीठी होती है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीनी ऐड कर दीजिएगा। तो यहाँ पे जो हमारी दूध मैंने बचा ली थी ना, उसे भी मैं यहाँ पे डाल देती हूँ, क्योंकि अभी हमारी ये जो नारियल का पेस्ट था वो काफ़ी थिक था, तो आपने अभी देखा ही था, इसलिए मैंने बचा हुआ दूध भी इसमें ऐड कर दिया। तो अब देखिए ये इसे मैंने फिर से पीस लिया है और अब इसमें सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बन के तैयार हो चुका है, बिल्कुल स्मूथ इसका पेस्ट बना है। ये देख रहे हैं ना आप, बस इसका टेक्सचर बिल्कुल इसी तरीके से होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इसे पतला मत कीजिएगा। तो इन सब चीज़ों को मैंने पीस लिया है। अब ये देखिए, जब मैंने नारियल को पीस रही थी ना, तो मैंने एक टुकड़ा बचा कर रख लिया था। अब यहाँ पे मैं एक कद्दूकस से इसे कद्दूकस कर दूंगी इस नारियल को। इससे क्या होगी ना कि जब आप आइसक्रीम खाएंगे तो सारे बाइट्स में थोड़ी सी ये आइस कोकोनट आपको हर बाइट के साथ आपको मिलेगी, तो बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरीके से आप इसे कद्दूकस करके थोड़ी सी नारियल को इसमें डाल दीजिएगा। यदि आप नहीं भी डालना चाहते तो भी कोई बात नहीं है, बट आप इसे मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ज़रूर से डालिएगा। इस तरीके से जब आप आइसक्रीम बनाएंगे ना, तो थोड़ी सी दरदरी सी ये जो आप आपको हर आइसक्रीम के बाइट्स के साथ आपको कोकोनट मिलेगी ना, तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अभी इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ एक स्पून की मदद से। तो अभी आप देख रहे हैं हमारा जो बैटर तैयार हुआ है ये काफ़ी थिक है। तो यहाँ पे मैंने दो से चार चम्मच दूध बचा करके रख लिया था, तो उसे भी मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ। यदि आप इस आइसक्रीम को दूध से नहीं भी बनाना चाहते हैं तो आप इसे चीनी और पानी के साथ भी बना सकते हैं, फिर भी इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आने वाला है। यदि आप दूध नहीं भी यूज़ करेंगे फिर भी आपकी आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनती है। तो ये देखिए मैंने थोड़ी सी दूध इसमें और मिला दी है। तो अब ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक आइसक्रीम मोल्ड। ये मार्केट में इजीली मिल जाती है, बट मैंने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया है। आप भी चाहें तो ऑनलाइन इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसके सारे लिड को हटा देती हूँ।
इसमें हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छे से जम जाती है। तो अब देखिए मैंने सारे लिड को हटा दिया और अब एक स्पून की मदद से मैं इस कोकोनट के बटर को इसमें अच्छे से डाल देती हूँ। तो बस एक चम्मच की मदद से मैं इसे सारे में एक एक करके भर देती हूँ। बहुत ज़्यादा इसे ऊपर तक नहीं भरना है, थोड़ी सी इसे खाली छोड़ देना है ऊपर से। तो ये देखिए मैंने सारे मोल्ड को अच्छे से भर दिया है। अब बहुत से लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं ना कि ये जो आइसक्रीम मोल्ड की जो ये लीड होती है और इसमें जो स्टिक होती है इसे ही ऊपर से लगा देते हैं, सोचते हैं ये काफ़ी आसान होता है। बट मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे बिल्कुल भी इस स्टिक को मत लगाइएगा। मैं इसमें मैं इसके लिड में, इसके लिड्स में से मैं ये स्टिक को हटा देती हूँ और इसके लिड को मैं इस पर लगा दूँगी। ये स्टिक से क्या होती है ना कि इससे आइसक्रीम अच्छे से सेट नहीं हो पाती है और जब आप इसे डिमोल्ड करेंगे ना तो आपकी आइसक्रीम टूट जाएगी। तो मैंने इसके लिड को सिर्फ इस पर सेट कर दिया है और इसकी जो स्टिक थी ना उसे मैं हटाकर साइड में रख देती हूँ। तो ये देखिए मैंने सारे लिड को इस पर लगा देती हूँ और इसकी जो प्लास्टिक वाली जो स्टिक थी उसे मैंने हटा दी है क्योंकि वो काफ़ी छोटी होती है और उसमें हमारी आइसक्रीम अच्छे से सेट नहीं हो पाती है। तो अब मैं क्या करूँगी, तो ये देखिए मैंने सारे प्लास्टिक वाले स्टिक को हटा दिए। अब ये देखिए ये वुड वाली आइसक्रीम स्टिक है, ये मार्केट में ईज़िली मिल जाती है, पाँच या दस रुपये में बहुत सारी मिल जाती है। तो आप इसे ही रखिएगा और इसके साथ जब आप आइसक्रीम जमाएंगे ना तो आपकी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी, जब आप डिमोल्ड करेंगे तो पूरी की पूरी आइसक्रीम आपकी स्टिक के साथ निकल जाएगी, टूटेगी बिल्कुल भी नहीं। तो ये देखिए मैंने इस स्टिक को इस मोल्ड में बिल्कुल नीचे तक इसे डाल दिया है। अब इससे क्या होगी ना कि जब हमारी आइसक्रीम जमेगी तो पूरी स्टिक के साथ अच्छे से डिमोल्ड हो जाएगी। जब आप इसे डिमोल्ड करेंगे तो आई स्टिक के साथ हमारी आइसक्रीम पूरी की पूरी निकल जाएगी, टूटेगी बिल्कुल भी नहीं। तो मैं यहाँ पे एक एक लिड में इसमें डाल देती हूँ एक एक, एक स्टिक। यदि आप इस लिड को भी नहीं इसमें कवर करना चाहते हैं तो जो मार्केट में सिल्वर फॉइल पेपर जो आता है ना, आप उसे भी इस पर लगा सकते हैं और ऊपर से आप स्टिक डाल सकते हैं। तो उतना खर्च वगैरह करने की क्या ज़रूरत है, मैंने उसी लिड को वापस लगा दिया और उसके ऊपर से ये लकड़ी वाली स्टिक डाल दी है। तो अब इसे मैं छः सात घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। तो अब देखिए मैंने इसे छः सात घंटे फ्रिज में रखने के बाद मैं आपको, यानी ये ओवरनाइट के लिए मैंने इसे फ्रिज में रखा था, ओवरनाइट फ्रिज में रखने के बाद ये तब की वीडियो है, तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है और एक ग्लास में मैं यहाँ पे पानी ले रही हूँ। ये बिल्कुल ही नॉर्मल वाटर है, बहुत ज़्यादा ठंडी हमें नहीं लेनी है, बस हमारी जो नॉर्मल जो वाटर होती है मैंने उसे ही लिए। अब यहाँ पे मैं इसके लिड को हटा देती हूँ। देख रहे हैं ना हमारी आइसक्रीम कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। तो बस इसे करना क्या है कि बस इस पानी में एक बार अच्छे से डिप करना है। तो ये देखिए डिप करने के बाद ये बहुत ही ईजिली हमारी आइसक्रीम इससे निकल जाएगी। तो ये देखिए, वाह, देखिए कितने अच्छे से हमारी आइसक्रीम सेट हो चुकी है। और ये आइसक्रीम बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेम्पटिंग, बहुत ही क्रीमी हमारी आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है। तो इसी तरीके से मैं और भी आइसक्रीम को एक बार पहले पानी में मोल्ड को डिप करती हूँ, इसके लिड को हटा देती हूँ और उसके बाद ये देखिए कितने अच्छे से हमारी आइसक्रीम बन करके निकल गई है ना। तो मैं यहाँ पे एक नारियल का आइसक्रीम बनाई थी जिसमें हमारी छः आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है। तो मैं यहाँ पे अभी सारे आइसक्रीम को डिमोल्ड नहीं करूँगी, आपको जितना यूज़ करना है बस आप उतना ही डिमोल्ड कीजिए, क्योंकि अभी हमारे बच्चे लोग स्कूल में हैं तो मैं अभी सारी आइसक्रीम डिमोल्ड नहीं कर सकती हूँ। इसलिए मैं आपको बस तीन से चार आइसक्रीम ही डिमोल्ड करके दिखाऊंगी। ये देख रहे हैं ना कितनी क्रीमी क्रीमी हमारी आइसक्रीम बन करके तैयार हुई है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है और ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि नारियल में बहुत कैल्शियम होते हैं, मिनरल्स होते हैं। तो और ऐसी आइसक्रीम तो आपको मार्केट में आप कितना भी पैसा लगा लीजिए फिर भी नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो हमारे वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमें सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।